हलो बच्चो इस वीडियो में हम देखेंगे कि इस एक ही टीलम को हम दो जगह यूज कर सकते हैं और कैसे एक तो हम अगर हम गर्ल एजुकेशन का कोई पोश्टर या चार्ट बनाएं तो गर्ल एजुकेशन इसके उपर लिख करके और कोट वगरा लिख सकते हैं से मैंने देखना सिखा दिया जाए तो काफी हद तक बच्चे इंगलिस को अच्छे से समझने लगते हैं सीखने लगते हैं अब यह पहले देखें कि टीलम कैसे बनाया है इसके लिए हमने क्या किया है यह इस तरह का पेपर लेकर के पेश्टल सीट लेकर के उसको इस तरह की इसके बाद इसको यहां पर हमने किसी भी धागे से बांद दिया है और इस शेप में इसको लगा दिया है यह वाला कैसे बनाया हमने इस तरह से पेश्टल सीट लेकर के उसको फोल्ड करके बटरफ्लाई की शेप में काट लिया है और इसको दो बटरफ्लाई बना लिए एक तो यह आप देखेंगे कि सारे बनाये हैं जिसके कौन में लगा दिये हैं और यह आप जैसे देख रहे हैं उस शेप में पेशिटर सीट को कात सकते हैं और इसके लिए क्या गिया है कि हमने बहुत इसे शीट को काटा है और इसको ऐसे फोल्ड करके रोल करते जाएंगे उसको लाश्ट में चिपका करके यहां पे लगा देंगे अब देखेंगे कि कौन से वर्ड्स हैं जो सबसे ज़्यादा यूज होते हैं यह मैंने 107 वर्ड लिखे हैं यह से लिखा है मैं और ओल एम कम काव दी डैड दे डिड दू डॉग और ई से लिखे हमने ए एट और एग एफ से फैट फॉर फिक्स सॉरी फन जी से गैट गो गुड गोट एच एच से हैड हैट ही हैं हैं हियर हिम हिज होम होत आई से हो गया आई इफ इन इंटू इज इट्स जे फोज जंप और जे से फिर जश्ट के से कीप कि नो एल से लैट लाइक लुक एम से मैं में मूम माई एं से नो और नॉट ओसे ओफ ओन ओ ओ ओल्ड वन और आउट पी से पैन पैट पिग प्ले क्यू से क्वीएट और दूसरे वाला क्वाइट शान्त वाला एक बिलकुल वाला और 1 एक चीज़ ओर इसमें देखेंगे आपकी इनको अलफा वैटिकल ओडर में लिखा है तो इससे आप बच्चो को डिक्सनरी में देखना भी सिखा सकते हैं थैंक यू